ये बड़ा मेन है बेटा, बहुत ज़्यादा मेन पॉइंट है और बार बार पूछे जाने वाला पॉइंट है Bypass Factor. ये Bypass Factor क्या है? पहली बात तो बाईपास क्या होता है? बाईपास आपने कभी सुना है कि हमारे गांव का, हमारे शहर का ये बाईपास है, ये बाईपास है। बाईपास कुछ नहीं कि हमें किसी को ये मान लीजिए कि ये शहर है, इसके बीच में से निकल के जाना है हमें, इसमें बीच में से भीड़ होगी है ना, इतना भीड़ होगा, इसमें से निकल के जाएंगे, तो हम क्या करते हैं, एक बाईपास निकाल देते हैं, इस तरह से बाहर से निकल के निकल जाते हैं, तो इसको बाईपास बोल देते हैं। ठीक है, आपने सुना होगा बाईपास सर्जरी भी होती है। आप जब से हार्ट पेशेंट वाले होते हैं तो उनको तो बाईपास सर्जरी करानी पड़ती है, तो क्योंकि नाड़ जो हमारे पास नर्व जो है, जो हमारे पास यहाँ पे नर्व्स है जिसमें हमारे वेन्स में हमारे पास ब्लड आ रहा है, तो वहाँ पे अगर ब्लॉकेज आती है तो वो बाईपास करा देते हैं उसको। जहाँ पे ब्लॉकेज है उसकी बजाय ऊपर से ब्लड निकाल के एक और लगा के कुछ सेटिंग करते होंगे और बाईपास निकाल देते हैं। ये बात समझ आई थोड़ी सी। इसमें Bypass Factor क्या है? इसमें Bypass Factor ये है मेरे भाई कि हमारे पास कहीं भी सेंसिबल हीटिंग करनी है, सेंसिबल कूलिंग करनी है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसको किसी इंस्ट्रूमेंट के साथ टच में लाना पड़ेगा, किसी चीज, गर्म चीज या ठंडी चीज के साथ टच में लाना पड़ेगा। लेकिन एयर है भाई, एयर है तो एयर क्या करती है, मान लीजिए ये मेरे पास कोई इस तरह से मान लीजिए मेरे पास कोई इंस्ट्रूमेंट है, हाँ ना, जो सर इंस्ट्रूमेंट कहता हूँ, यहाँ पे पाइप है कोई, एयर आ रही है, एयर कुछ तो इसके टच में चली जाएगी, कुछ क्या करेगी इसके ऊपर से निकल के चली जाएगी, इसको टच ही नहीं कर पाएगी, बाईपास कर जाएगी। बाईपास कर गई मतलब उसका तो हमें फायदा ही नहीं मिलेगा। हम कहें कि वन किलोग्राम हवा आ रही है या वन मीटर क्यूब हवा आ रही है, आई पूरी टच में आनी थी पूरी, हम तो कहेंगे भाई एक किलोग्राम हवा सारी की सारी ठंडी है, मजा आ जाएगा। लेकिन उसमें से मान लीजिए कि अस्सी परसेंट एफिशिएंसी उसकी है ना, अस्सी परसेंट है, आठ सौ ग्राम हवा तो उसके टच में आई, दो सौ ग्राम हवा इसके ऊपर से निकल गई, निकल गई तो ये बाईपास कितना हो गया, दो सौ ग्राम हो गया ना। एक किलो में से एक्स मान लीजिए बाहर से निकल गया, तो हमें इस तरह से देखना पड़ेगा, एक्स ये वाला या ये वाला कोई भी ले लेंगे, जैसा बुक बोलेंगे उस वैसे कर लेंगे। बात को पहले समझ लेना कि Bypass Factor है क्या, क्योंकि ये Bypass Factor हमारा हर रेफ्रिजरेशन में हमारे पास यूज होगा। कितना इसका Bypass Factor कितना है, अच्छा इतना ये तो बिना इफेक्ट के चली जाएगी, इतना ही इफेक्ट में आएगी हवा, इस तरह से हमें देखना पड़ेगा। ठीक है, तो प्लीज इसको लिखेंगे Bypass Factor क्या है। तो Bypass Factor क्या है, when a stream of air passes over the coil, जब एक एयर आती है और कॉइल के ऊपर से a part of it comes in direct contact with the coil while the uh, while the remaining just bypass unaffected, कुछ तो हिस्सा उसके टच में आएगा, बाकी वो ऊपर से निकल जाएगा। The amount of air that bypass depends upon the construction of the coil and velocity of air flow. This bypass process is measured in terms of bypass factor. तो इसको कहेंगे Bypass Factor. तो कंस्ट्रक्शन पे डिपेंड करेगा, कॉइल किस तरह की बनी है, एयर की वेलोसिटी पे डिपेंड करेगा, तो ये सब कुछ पे डिपेंड करेगा। ओके, तो यहाँ पे हम कर लेते हैं, ये देखिए हमारे पास, ये हमारे पास है, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, सेंसिबल हीटिंग, ठीक है, सेंसिबल हीटिंग या कूलिंग वाला हम कर रहे हैं। तो हमारे पास मान लीजिए कि एक किलोग्राम हवा हमने यहां से भेजी कि भाई साहब जाओ जाओ और सेंसिबल हीटिंग या सेंसिबल कूलिंग करो, और कॉइल रेडी पड़ी है यहाँ पे, रेडी है, कहती भाई आने दे हवा, ठीक है, ये कॉइल, ये कॉइल है कि आने दे हवा, इसको मैं गर्म या ठंडा मैं करूंगी, क्योंकि अकॉर्डिंगली इसके अंदर जैसा होगा उसके अंदर हमारे पास ऐसा ही होगा, ठीक है। ये कॉइल पड़ी है, अब ये कॉइल हमारे पास इस तरह से रास्ते में खड़ी है, एक किलोग्राम हवा आई, अब इसमें से x किलोग्राम हवा, x का मतलब कुछ भी हो सकता है, मान लीजिए कि बीस, बीस परसेंट, बीस परसेंट अगर ला लें, लगा लें तो 200 ग्राम हो गया, 200 ग्राम हो गया, 200 ग्राम हवा यहां से निकल जाए। अगर एक किलो कितना होता है, हजार ग्राम होता है, हजार ग्राम में से 200 ग्राम तो यहां निकल गया, ठीक है, यहां बाईपास में निकल गया, यहां बाईपास में 200, तो यहां कितना आया, 800 ग्राम, 800 ग्राम। तो यहां से टोट मिलके अब कितना आ रहा है, मिलके तो एक किलोग्राम ही आ रहा है दोनों का, लेकिन ये 200 ग्राम हमारे पास बाईपास हो गया, Bypass Factor बन गया कि भाई ये तो फायदा ही नहीं मिला इसका, बाईपास का फायदा ही नहीं मिला, ये तो टच में नहीं आई, तो इसलिए हमें इसको Bypass Factor पढ़ना पड़ता है। अब ये 200 माना है इन्होंने, एक्स माना है बस, एक्स एक, ये देखो एक्स इधर चला गया तो इधर कितना जाएगा, एक आ रहा था, एक्स इधर चला गया तो बाकी क्या रहेगा, one minus x, one minus x चला गया इसके पास, एक्स चला गया इसके पास। बात थोड़ी समझ आई, बात समझ आई या नहीं? तो ये हमारे पास होगा, तो इसको हम आराम से लिखेंगे और आराम से करेंगे। Bypass factor of heating and cooling coil, let one kilogram of air, air at a temperature T D one, तो इसका टेम्परेचर क्या है, T D one, T D one, ठीक है, passes over the coil having its temperature T D three, तो इसका कॉइल का टेम्परेचर कितना है, टी डी थ्री। ये T D one, T D two, T D three ये क्या ले रहे हैं, मतलब कोई भी हो सकता है, हमने तो नाम दे दिए। आपका टेम्परेचर कितना हो मुझे नहीं पता ना, आपने कितना रखना है, आपकी हवा ठंडी आ रही है, गर्म आ रही है, आपने इसके अंदर गर्म रखा है, ठंडा रखा है, आपने क्या रखा है हमें नहीं पता।
When air passes over the coil, some of a some of it says x kilogram just bypass, तो x bypass कर गया unaffected, while the remaining 1 minus x comes in direct contact with the coil. तो वो 1 माइनस एक्स ये रहा, 1 माइनस एक्स इसके टच में आ रहा है, ठीक है। And the and TD2 is the temperature of air leaving the coil. तो TD2 जो टेम्परेचर है लीविंग द कॉइल, यहां पे ये देखो TD2 टेम्परेचर ये वाला है, TD1 यहां का, TD2 वहां का, TD3 इसका कॉइल का। बात थोड़ी समझ आई? तो ये हमारे पास होगा, इसको हमने करना है कि Bypass Factor किस तरह से करेंगे। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं, इसमें देख लेते हैं बेटा। अब Bypass Factor को लिख लीजिए हीटिंग कॉइल का, ये हमेशा के लिए याद कर लीजिए बच्चा, हमेशा के लिए याद कर लीजिए हीटिंग कॉइल के लिए कैसा करेंगे। अब हीटिंग कॉइल के मान लीजिए मेरे पास इस तरह से, मैं आपको दोबारा बना के दिखाता हूँ, ठीक है, और आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। मान लीजिए कि कॉइल यहाँ पे है, आपने क्या करना है, हीटिंग करनी है। आपने क्या करनी है, हीटिंग करनी है। ये कॉइल है, ठीक है, और ये बाईपास होगा जो, उसके बारे में मैं दोबारा बता रहा हूँ, ठीक है, दोबारा थोड़ा सा बताता हूँ। मान लीजिए कि आपके पास जो एयर आ रही थी, एयर आ रही थी वो यहां से थी, एयर आ रही है ठंडी, भाई 20 डिग्री टेम्परेचर वाली हवा आ रही, ठंडी ठंडी हवा आ रही है, लेकिन हमें करना उसको गर्म। गर्म करने के लिए एक चीज याद करो, तो यहाँ पे कॉइल का टेम्परेचर गर्म होना चाहिए ना, 40 डिग्री कर दें, 40 डिग्री, 40 डिग्री वाली हवा 20 डिग्री, मतलब 40 डिग्री वाली कॉइल 20 डिग्री वाली हवा के साथ टच में आएगी, तो जब बाहर निकलेगी हवा थी 30 डिग्री के आसपास तो हो ही जाएगी। 40 इसका है, 20 उसका, तो बीच में कहीं ले ले, 30 उसका ले ले। तो अब हमें करना क्या पड़ेगा, हमें इसकी रेशियो बनानी पड़ेगी Bypass Factor का। वो क्या है, TD3, TD3 किसका टेम्परेचर है, ये देखिए TD3 ये है, और ये क्या है हमारे पास, TD3 क्या है 40 माइनस TD2, TD2 कितना है ये 30, अपॉन, अपॉन में देखें तो हमारे पास TD3, TD3 कितना है 40, TD1 20, बस ये हमारे पास आ गया। अब हमें क्या करना है, कूलिंग का। कूलिंग वाले में थोड़ा सा उल्टा क्या करना पड़ेगा कि हमें यहां पे चेंज करना पड़ेगा। ये देखो TD2, अब मैं आपको करके दिखाता हूं तो, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है, ऐसे नहीं तो आप भी उलझ जाओगे थोड़ा सा। अब ये देखो, उलझना नहीं है, हमें समझना है, और जब समझ आती है ना बेटा, मजा आ जाता है। उसके बाद ऐसे लगता है ये है क्या था, कुछ भी नहीं था ये तो, ऐसे डर रहे थे हम डिप्लोमा में, ऐसे डरते रहे इनसे, ठीक है। अब देखो हमने क्या करना है कि यहाँ पे यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, हीटिंग कर दिया, कूलिंग करना है हमें, कूलिंग करना है। यहाँ पे एयर आ रही थी मान लीजिए 50 डिग्री वाली, हमने यहाँ पे 20 डिग्री वाली हवा दी और हम 20 डिग्री वाली कूलिंग वाली कॉइल दी, कॉइल मान लो ठंडी ठंडी है तो 50 और 20 जब टच में आएंगे तो यहाँ से ऑलमोस्ट मान लीजिए 30 डिग्री वाली हवा निकल रही है, 30 डिग्री वाली। अब हमें बड़े में से छोटा माइनस करना है, क्योंकि ये टी डी वन है, ये टी डी टू है, टी डी टू है और ये टी डी, और ये है हमारे पास टी डी थ्री, ये क्या है टी डी थ्री। अब देखो बस बड़े में से छोटा माइनस करना है, इसलिए ये सारा खेल खेला है। अब टी डी टू की बात करें, यहाँ पे 30, यहाँ देखो 30, टी डी यहाँ पे मैं थोड़ा सा साफ लिख दूं यार, थोड़ा सा ना अच्छा नहीं लिखा गया ये, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास 30, ये है 30, और टी डी थ्री हम बात करें तो 20, और टी डी वन की बात करें तो 50, और टी डी थ्री की बात करें तो हमारे पास 20। अब देख लो हमारे पास कोई भी नेगेटिव वैल्यू आ रही है, नहीं आ रही ना, बड़े में से छोटा, बड़े में से छोटा, बस, ठीक है। हमें इस तरह से याद करना है। Bypass Factor को याद करने के लिए हमारे पास सिंपल सी बात है, ठीक है। यहां पे क्या है, तीन नाम, अब अगर दिमाग में रहे ना कि यार ये क्या है, ये क्या है, इस तरह से कैसे याद करें, तो हमें ये याद करना है। देखो यहां पे देखो बड़ी वैल्यू जो सबसे बड़ी वैल्यू है यहाँ पे टी डी थ्री है हमारे पास, ठीक है, क्योंकि कूलिंग कॉइल सबसे, सॉरी हीटिंग कॉइल जो है ज्यादा गर्म है ये वाला। इसमें से हमने टी डी टू जो बाहर पास कर रही है हवा, ये वाली, इसको लिख देना है। इसमें कूल हमारे पास हीटिंग कॉइल सबसे ज्यादा टेम्परेचर है, इसमें से हमने माइनस कर देना कि जो हवा हमारे पास आ रही थी, ठीक है। यहां बाहर निकलने वाली हवा, ये अंदर आने वाली हवा, ये हीटिंग का। अब इसमें अगर देखें तो हमारे पास टी डी टू की बात करें तो टी डी टू हमारे पास क्या है कि बाहर जा रहा है। अब यहां पे जो बाहर जा रहा है यहां पे, तो ये मेरे पास क्या है, हायर है इससे, इससे हायर है, ठीक है। तो 30 में से 20 माइनस कर देना है और 50 में से 20 माइनस कर देना है। देखो आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि किस तरह से कौन सा माइनस करा जा रहा है, ठीक है। अगर ये कर लेते हैं तो हमारे पास ये सारा कुछ हमारे पास आ जाएगा। ओके ओके, तो अब लास्ट क्या रहता है, efficiency of heating and cooling coil. तो एफिशिएंसी क्या है, वन माइनस Bypass Factor कर दो बस। एफिशिएंसी क्या है, one minus bypass factor. Bypass factor का अभी हमने फॉर्मूला याद किया, Bypass Factor का फॉर्मूला याद किया, ये कूलिंग के लिए, ये हीटिंग के लिए, दोनों मैंने आपको याद करवा दिए। अब मैंने क्या करना है, वन माइनस Bypass Factor कर देना है बस, उसको हमने सॉल्व करना है। ओके, वो अलग से हम करते हैं, वो अलग से हम करते हैं।
हेलो दोस्तों, क्या आप जूनियर इंजीनियर बनना चाहते हैं और पाना चाहते हैं सरकारी नौकरी या किसी प्राइवेट कंपनी में इंटरव्यू क्लियर करना चाहते हैं? चाहे कोई भी एग्जाम हो, SSC JE, RRB JE, ISRO, NHPC, all state AE JE exam के लिए सबके लिए एक ही कोर्स काफी है, all in one AE JE course. इस कोर्स में आपको मिलेंगी live classes, recordings, PDF notes, test जो आपको हेल्प करेंगे आपके एग्जाम को क्लियर करने में। इसके अलावा आपको जो भी डाउट्स हैं आप मेरे से डायरेक्टली पूछ सकते हैं। तो देर ना करें, आज ही ज्वाइन करें all in one AE JE course को।